राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी प्रिय भक्तों को शरद Purnima की हार्दिक शुभकामनाएं। आप लोगों पर माता लक्ष्मी की कृपा सदा सर्वदा बनी रहे। आज मैं आप लोगों को शरद Purnima की कथा को सुनाने जा रही हूँ। साथ में ही यह शरद Purnima कितने सुंदर तरीके से इस त्यौहार को मनाया जाता है यह भी बताने जा रही हूँ। शरद Purnima साल में सिर्फ एक बार ही आता है। वैसे तो Purnima हर महीने पड़ता है। Purnima व्रत जो कोई धारण करते हैं वह हर Purnima को व्रत करते हैं, लेकिन जो कोई Purnima का व्रत नहीं करते हैं फिर भी उन्हें यह Purnima व्रत अवश्य करनी चाहिए। शरद Purnima के दिन जो कोई भी व्रत को करता है माता लक्ष्मी उस पर विशेष कृपा करती हैं। शरद Purnima पड़ता है आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की Purnima तिथि जो पड़ती है उसे शरद Purnima कहते हैं। इसे कोजगरी Purnima, रास Purnima यह भी नाम से बुलाया जाता है। इस दिन चंद्रमा अपने षोडश कलाओं से परिपूर्ण होता है और चंद्रमा रात में पृथ्वी लोक पर अमृत की वर्षा करता है। आज के दिन शरद Purnima के दिन आप अपने इष्ट की भी पूजा कर सकते हैं। बहुत लोग भगवान शंकर की पूजा करते हैं, उनका अभिषेक करते हैं, उनकी कथा को पढ़ते हैं, गाते हैं, क्योंकि भगवान शंकर के माथे पर स्वयं चंद्रमा विराजित हैं। चंद्रमा को धारण कर रखा है भगवान शंकर ने, इसलिए बहुत लोग रुद्राभिषेक भी कराते हैं। यह इतना सुंदर दिन है, भगवान शंकर का भी दिन है और विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी का भी दिन है। कहा जाता है कि माता लक्ष्मी इसी दिन शरद Purnima के दिन ही पृथ्वी लोक पर आई थी, इसलिए इस दिन माता लक्ष्मी को खीर पूरी का भोग लगाकर उनका स्वागत किया जाता है। इसलिए शरद Purnima के दिन खीर का भोग माता लक्ष्मी को लगाया जाता है, साथ में चंद्रमा को भी खीर का ही भोग लगाया जाता है। वैसे तो हमारे देश में कहा जाता है कि हर दिन त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। यह शरद Purnima भी अत्यंत महत्वपूर्ण दिन है उनके भक्तों के लिए, माता लक्ष्मी के भक्तों के लिए। शरद Purnima के दिन हो सके तो तीर्थों में स्नान करना चाहिए। जो लोग तीर्थों में स्नान नहीं कर सकते हैं वह अपने घर में ही स्नान करें। तीर्थों के जल को अपने बाल्टी में डाल करके स्नान करें और स्नान करते समय एक मंत्र को बोलें। कहते हैं कि इस मंत्र को पढ़ने से गंगा माता उस जगह पर आ जाती हैं। यह बहुत ही सुंदर मंत्र है और इस मंत्र को नित्य भी पढ़ना चाहिए स्नान करते समय। मंत्र इस प्रकार से है, इसको आवाहन मंत्र कहते हैं। गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले अस्मिन सन्निधिम कुरु। इस प्रकार इस मंत्र को पढ़ करके आप स्नान करें। स्नान करने के बाद में भगवान सूर्य को जल दें। नित्य अपने जो पूजा जिस प्रकार से करते हैं उस पूजा को करें। पूजा करने के बाद में एक चौकी पर आसन लगाएं, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की प्रतिमा को रखें, साथ में शालिग्राम भगवान को रखें और गणेश जी को रखें। यथाविधि उनकी पूजा करें। धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प, गंध ये सब चीजें समर्पित करें। ऋतु फल चढ़ाएं। सफेद रंग के कोई भी मिष्ठान हो उसका भोग लगाना चाहिए, जो कि बहुत ही शुभ होता है। शाम के समय में खीर पूड़ी बनाना चाहिए और जिस जगह आपने भगवान का आसन लगाया है उसी स्थान पर एक कलश को रखें। एक लोटे में जल रखें भर करके और साथ में खीर पूड़ी जो बनाया है उस भोग के सामान को रखें। कथा का श्रवण करें, पूरी रात का जागरण करें और रात के समय में जब पूर्ण चंद्रमा आकाश के मध्य में स्थित हो जाए उस समय चंद्रमा को जो जिस लोटे के कलश में आपने बनाकर रखा था उस जल को चंद्रमा को अर्घ दे दें। अर्घ देने के बाद में जो खीर बनी है उसको रात में खुली चांदनी में रख दें और अगले दिन खीर का प्रसाद सबको देना चाहिए। शाम के समय में कथा को सुननी चाहिए। जो व्रत करते हैं उन्हें कथा सुननी चाहिए और जो व्रत नहीं करते हैं उन्हें भी कथा सुननी चाहिए। कथा सुनने के बाद में भगवान विष्णु को और माता लक्ष्मी को खीर पूड़ी का भोग लगाना चाहिए। रात्रि में ऐसी मान्यता है कि माता लक्ष्मी पूरे पृथ्वी लोक का भ्रमण करती हैं। जो कोई भी शरद Purnima की रात में जागरण करता है और माता लक्ष्मी को याद करता है, माता लक्ष्मी उस अपने भक्त पर विशेष कृपा करती हैं। माता लक्ष्मी जिस पर भी कृपा करती हैं उसके घर में धन, धान्य, वैभव, संतान किसी भी चीज की कमी नहीं रहती है। इसलिए माता लक्ष्मी की कृपा आप सभी भक्तों पर अवश्य हो, कथा सुनने वाले पर हो और कथा सुनाने वाले पर भी हो। विवाह उपरांत पूर्णमासी के व्रत को करने के लिए शरद Purnima के दिन से ही इस व्रत का आरंभ करना चाहिए। कार्तिक मास का जो व्रत रखा जाता है, कार्तिक व्रत, जिसे कार्तिक का व्रत भी कहते हैं, शरद Purnima के दिन से ही आरंभ किया जाता है। कार्तिक महीने का आरंभ हो जाता है इसी Purnima तिथि से पूरे एक महीने के लिए।
जो कि तुलसी माता के पूजन के लिए अत्यंत ही सर्वोत्तम महीना माना गया है। आइए अब बड़े ही प्रेम पूर्वक भक्ति पूर्वक कथा का श्रवण करते हैं। शरद Purnima व्रत कथा। एक साहूकार थे जिनकी दो पुत्रियां थीं। दोनों पुत्रियां बड़े ही प्रेम पूर्वक Purnima का व्रत रखती थीं, किंतु जो बड़ी पुत्री थी वह बड़े ही श्रद्धा विश्वास के साथ व्रत करती थी और पूर्ण व्रत करती थी, लेकिन जो छोटी पुत्री थी वह अधूरा व्रत करती थी। परिणाम स्वरूप यह हुआ कि छोटी पुत्री की जो संतान पैदा होती थी वह संतान पैदा होते ही मर जाती थी। उसने पंडितों से इसका कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि तुम Purnima का जो व्रत करती हो वह अधूरा व्रत रखती हो, जिसके कारण तुम्हारी संतान तो पैदा होती है, लेकिन पैदा होते ही वह संतान मर जाती है। Purnima का व्रत पूर्ण विधि पर Purnima का व्रत रखो और विधि पूर्वक करो, जिससे कि तुम्हारी संतान जीवित रह सके। उसने पंडितों की सलाह पर Purnima का व्रत पूर्ण किया और विधि पूर्वक किया। उसके लड़का हुआ, परंतु वह शीघ्र ही मर गया। उसने लड़के को पीढ़े पर लिटाकर ऊपर से कपड़ा ढक दिया। फिर बड़ी बहन के घर गई और बड़ी बहन को बुलाकर अपने घर लाई और बैठने के लिए वही पीढ़ा दे दिया। बड़ी बहन जब पीढ़े पर बैठने लगी तो उसका घाघरा बच्चे को छू गया। बच्चा घाघरा छूते ही रोने लगा। बड़ी बहन ने कहा छोटी बहन से कि तू मुझे कलंक लगाना चाहती थी, मेरे बैठने से तो यह बच्चा मर जाता। तब छोटी बहन बोली, यह तो पहले से ही मरा हुआ था, तेरे ही भाग्य से यह जीवित हो गया। तभी से इस व्रत का महत्व अत्यधिक बढ़ गया। उसके बाद नगर में Purnima का व्रत करने का ढिढोरा पिटवा दिया। हे पूर्णमासी माता, जैसे आपने उस छोटी बेटी के पुत्र को जीवित कर दिया, वैसे ही अपने सभी भक्तों पर कृपा करें, उनकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करें। भगवान विष्णु की जय हो, माता लक्ष्मी की जय हो। जो कोई भी पूर्णमासी व्रत का उद्यापन करना चाहता है उसे चाहिए कि वह तेरह पूर्णमासी का व्रत करे और तेरहवें पूर्णमासी व्रत पर उद्यापन करे। उद्यापन का विधान यह होता है कि Purnima का व्रत रखें। व्रत रखने के बाद में शाम के समय में चांदी की कटोरी में मेवा भर करके साथ में चावल, फल, मिठाई, वस्त्र, ये दक्षिणा, ये सारी चीजें किसी ब्राह्मण को दान कर दें इस प्रकार से, और भगवान से बोल दें कि हे प्रभु, यथाशक्ति जितना मुझसे हो सका मैंने इस व्रत को धारण किया, अब मैं इस व्रत का उद्यापन कर रही हूँ। ऐसा कह करके आपने जो भोजन बनाया है खीर पूरी का, उस भोजन को ग्रहण करें और अगली बार से जो पूर्णमासी व्रत पड़ेगा तो व्रत को ना करें। इस प्रकार से पूर्णमासी के व्रत का उद्यापन किया जाता है। कार्तिक का महीना आ रहा है। यह पूरे कार्तिक के महीने में जो कोई भी तुलसी माता की पूजा करता है, कार्तिक स्नान करता है, भगवान विष्णु की कृपा सदा सर्वदा उस व्यक्ति पर बनी रहती है। जिस प्रकार से भगवान शंकर को प्रिय है बेलपत्र, उसी तरह से शालिग्राम भगवान को प्रिय है तुलसी की पत्ती। तुलसी की पत्ती चढ़ाई जाती है भगवान विष्णु को, राम जी को, शालिग्राम भगवान को, हनुमान जी को। आज मैं आप लोगों को कार्तिक मास में तुलसी माता की पौराणिक कथा सुनाने जा रही हूँ। इस पर्व की कथा का उल्लेख श्री पद्म पुराण तथा अन्य पुराणों में इस प्रकार से हुआ है। प्राचीन काल में जालंधर नामक एक दैत्य ने अपने उत्पातों के कारण सभी को भयभीत कर रखा था। उसकी पत्नी वृंदा रूपवती होने के साथ एक पतिव्रता स्त्री थी। उसी के प्रताप से वह सर्व विजयी बना हुआ था। उस दैत्य से भयभीत होकर ऋषि मुनि और देवतागण भगवान विष्णु के पास जाकर अपनी विपदा सुनाने लगे तो उन्होंने वृंदा का पति धर्म भंग करके उसका बल क्षीण करने का निश्चय किया। भगवान विष्णु ने अपनी योग माया से एक मृत शरीर वृंदा के आंगन में फिंकवा दिया। वृंदा ने उसे अपने पति का शरीर समझकर उसका आलिंगन कर लिया। इससे उसका पति धर्म नष्ट हो गया, जबकि उसका पति तो देवलोक में इंद्र से युद्ध कर रहा था। इधर वृंदा का सतीत्व नष्ट हुआ और उसका पति युद्ध में हारकर मृत्यु को प्राप्त हुआ। जब वृंदा को वस्तु स्थिति की ज्ञात हुई कि यह सब भगवान का छल कपट था, तो उसने क्रोधित होकर भगवान विष्णु को शाप दे दिया कि जिस प्रकार तुमने मुझसे छल से पति वियोगी बनाया है, ठीक उसी तरह तुम भी अपनी पत्नी का छल पूर्वक हरण होने पर उसके वियोग को सहने के लिए मृत्यु लोक में जन्म लोगे। इतना कहकर वृंदा अपने पति के शव के साथ उसके वियोग में तड़पती हुई सती हो गई। कालांतर में राम अवतार के समय भगवान राम को सीता का ऐसा ही वियोग सहन करना पड़ा। पार्वती ने वृंदा की भस्म में तुलसी, आंवला और मालती के वृक्ष लगाए। इनमें से तुलसी को भगवान विष्णु ने वृंदा का रूप समझकर अपनाया। कुछ लोग यह भी मानते हैं कि भगवान विष्णु ने छल से वृंदा का सतीत्व भंग कराया था तो उसने उन्हें पत्थर बनने का शाप दिया था। इस पर भगवान ने कहा था कि तुम मुझे लक्ष्मी से भी अत्यंत प्रिय हो।
यह सब तुम्हारे सतीत्व का ही फल है कि तुम tulsi बनकर तुम सदा मेरे साथ रहोगी। जो भी तुम्हारे साथ मेरा विवाह करेगा वह परम धाम को प्राप्त होगा। यही कारण है कि शालिग्राम की पूजा बिना tulsi दल चढ़ाए अधूरी मानी जाती है। इसी प्रकार पूरे कार्तिक मास में tulsi जी की पूजा की जाती है। प्रातःकाल और सायंकाल दोनों समय में तुलसी माता की पूजा की जाती है। कार्तिक मास में प्रातःकाल के समय में tulsi जी को सींचा जाता है, जल चढ़ाया जाता है, सिंदूर चढ़ाया जाता है, नित्य सिंदूर चढ़ाया जाता है, भोग लगाया जाता है, आरती की जाती है, दीपक जला करके रखा जाता है सुबह के समय भी और शाम के समय भी नित्य भगवान विष्णु के चरण बना करके वहां पर दीपक जलाया जाता है। इस तरह से तुलसी माता की पूजा पूरे कार्तिक माह में की जाती है। जो भी आपके पास में भोग के वस्तु हो, धूप दीप नैवेद्य सब दिखाएं, पूजा करें, उसके बाद में आरती करें की स्तुति करें और स्तुति करने के बाद में अपने बड़े भाव से प्रार्थना करें, सारे परिवार मिलकर के आरती करें और फल फूल भोग सारे परिवार को बांटें। मेरा ये वीडियो कैसा लगा शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिख दें। धन्यवाद।